हलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने लावा युवा 3 प्रो अंडूड में आप अपने मुवाल फोन के स्टोरेज को आप कैसे बढ़ा सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो जिसलिए मैं आपको सिरिए तो इसलिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप तीसरे तरीकी के जरीए, यानि कि आप अपने फोन से फाल दोगर डेटा हटा कि अपने फोन का स्टोरिज कैसे बढ़ा पाएंगे, तो चलिए पहले फिलाल के लिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, फोन की गैलरी में देखें, राइट साइट की टोप पर पर ये प्रोफाइल पिक्चर होती ही से टाप करना है, आपका जो आने याला पेज आगा, इसमें देखें बैकप की सेटिंग है, अब देखें, ये तो होगी आपके एपस की बैकप सेटिंग की बात, अब आपको आना अपने मुवाइल फोन की बैकप सेटिंग बंद करनी है, इसके लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, सेटिंग पर नीचे शिटम पर ताप करना इसके न दर आपको सेटिंग मिलती है तो Nć Online off writers की नीचे देखिया है क्योंकि मैवना अपने फ veya बैकम सेटिंग बंद कर हते हैं आपको यह यह भी आपको प्रिष्प बंद करण रही है तुन कि जो है चल्दियिisenंग हो वो बढ़ जाएगा ठीके ना अगर आप ये बैक अप सेटिंग बंद कर देंगे तो अब दूस्तों यहां पर आपको अगला प्रोसेस करना है कि आपके फोन में जितने भी आपस है सभी आपस को प्रोसे के अपको अपको अपने फोन से अनिस्टॉल कर देना है जिससे आपके फोन का स्टोरेज बढ़ जाएगा अब दोस्तों अगला काम यह करना है कि आपको अपने फोन के ने गैलरी का ओपन करना है फोन की गैलरी के अंदर आपके जितने फालतुगी फोटो वीडियो आपने गैलरी में रख रखे सारे की सारी फालतुगी फोटो वीडियो आपको पर्मानें डिलीट करने जिससे आपके फोन का स्टोरेज बढ़ जाएगा अब दोस्तों यहां पर आपको अगला प्रोसेस करना है कि मोबाइल फोन को तब करना है जब मेरे बताया हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते तब आपको फोन को रिसेट करना है अधरवाइज नहीं करना है c सबसे नीचे डिलिट यसे आपको फोन का इस्टोर बढ़ जाएगा लेकिन को फोन का फोन को रिशेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात ही ध्यान रखना है आपके फोन में जीद्णा बन की जीमेल आईडिया और उसका password आपको पहले से note करके रखना है यह दो काम आपको पहले करना है उसके बाद आपको phone को reset करना है तो दोस्तों इस video मेरे बता है वह सारे process आपको use करने इससे आपके phone का storage बढ़ दाता है ठीक है